इस्राइल को हराने के लिए एक नया मोर्चा तैयार हो चुका है और इस मोर्चे पर तीसरे हमास ने एक बड़ा हमला भी कर दिया है बुरी ख़बर मिलने के बाद नितन्याहू ने ये पूछा कि ये तीसरा हमास कौन है हमास और इस्राइल का युद्ध बहुत से मोर्चों पर चल रहा है लेकिन जिस फ्रंट पर सबसे ज़्यादा आग लगी है उस मोर्चे पर तीन लोग बहुत बड़े नियूज मेकर बन चुके हैं इन्हें लेकर जो खबरें गर्म हैं उसने नितन्याहू को बहुत ज़ादा परेशान कर दिया है पहला है हमास चीफ यहया सिन्वार जिसने चौर्डन में हमास पार्ट 3 की शुरुआत कर दी है और यही इसराइल की सबसे बड़ी टेंशन है दूसरे हैं इसराइल के पुर्व प्रधान मंतरी एहूद बराग जिन्होंने दावा किया है कि गाजा और लेबनान मोर्चे पर इसराइल की सो परसंट गैरंटी है दीसरे हैं अमेरिका के पुर्व राष्टपती डॉनल्ड ट्रम्प जिनका दावा है कि अगर कमला हैरिज अमेरिका की अगली राष्टपती बनी तो इसराइल दो साल के अंदर पूरी तरह मिट जाएगा सबसे पहले बात जॉर्डन की जहां विस्ट बैंक और एलन बी ब्रिज क्रॉसिंग पर एक ट्रक ड्राइवर ने इसराइल के तीन सुरक्षा कर्मियों को गोलियों से भून डाला ये ट्रक ड्राइवर जॉर्डन की तरफ से आया अपनी गाड़ी से उतरा और बोर्डर गार्ड्स पर गोलियां चलाने लगा इस हमले में तीन सुरक्षा कर्मियों की मौत हुई है जबकि हमलावर भी जवावी कारवाई में मारा गया मारा गया हमलावर जॉर्डन का माहिर अल-जाजी एक ड्रग ड्राइवर था उससे हमास ने अपना हीरो बताया है इसलिए कहा जा रहा है कि क्या जॉर्डन में हमास पार्ट 3 लाँच हो चुका है ये इसराइल के लिए बहुत बड़ा खत्रा है क्योंकि अब नेतनियाहू के उपर तीन तीन हमास मन राने लगे हैं घाजा में हमास पार्ट 1 विस्ट बैंक में हमास पार्ट 2 और अब जॉर्डन में हमास पार्ट 3 इसराइल का तीसरा बड़ा दुश्मन बन चुका है इस्राइली सुरक्षा कर्मियों पर हमले के बाद जॉर्डन की राजधानी अमान में लोग सड़कों पर उतर आए इस्राइल के खिलाफ नारे बाजे शुरू हो गई साइक्लों लोगों की भीड माहिर अल-जाजी को अपना नाहिक बता रही है फिलस्तीन के लोग जॉर्डन में बड़ा प्रोदेशन कर रहे हैं फिलस्तीन को लेकर जॉर्डन में बड़ा समर्थन है और घाजा में बंबारी के खिलाफ यहां लगातार प्रोदेशन भी होते रहे हैं लेकिन इस प्रदेशन ने जॉर्डन की सरकार को भी हिला कर रख दिया है क्या जॉर्डन में अब इसराइल के खिलाफ नई चिंगारी शोलों में तबदील होगी क्या जॉर्डन की पबलिक अपनी सरकार को इसराइल पर तबाव डालने के लिए मजबूर करेगी किया ये प्रदेशन साबित करता है कि अब हमास का उपरेशन अब जॉर्डन से भी शुरू हो जाएगा विस बैंक और जॉर्डन के बॉर्डर पर हुए हमले के बाद अमान और बाकी इलाकों में इसराइल के जंडे जलाए जा रहे हैं लोग मिठाईयां बाट रहे हैं ये साफ साफ नेतनियाहू को मेसेज है कि उनके खिलाफ अब जॉर्डन में एक नया मोर्चा खुल चुका है जिसे हमास पार्ट्री कहा जा रहा है अब तीसरे मोर्चे पर ऐसे हमलों को रोकना उनके लिए आसान नहीं होगा ये बात नेतनियाहू से जादा बाइडन के लिए बहुत बड़े तनाव की वज़े बन सकती है फिलहाल पश्चिम एशिया की मीडिया में इसराइल के पूरु परदान मंतरी एहुद बराग के एक बयान से बहुत ज़ादा चर्चा है इसराइल के हयुम अखबार को दिये इंटर्वियू में नितनियाहू को ले करके एहुद बराग ने बहुत सखत बात कह दी है एहुद बराग ने कहा है कि सच बहुत कड़बा है इसराइल ना साथ अक्टूबर को जीता ना इसराइल मौजुदा युध जीत रहा है सचाई ये है कि हम हार की चौखट पर खड़े हैं अब इस बयान का मतलब क्या निकाला जाए क्योंकि टारगेट पर तो साफ साफ नेतनियाहू है युद हारने वाली बात सुनकर इसराइल में तनाव बढ़ने लगा है अपने पूरु परदान मंतरी की बात नेतनियाहू और उनके सरकार को बहुत बेचैन कर दिया है और अब ये बेचैनी इसराइल की फौज में भी फैल सकती है और यही सबसे बड़ा खत्रा है इसलिए रक्षा मंतरी यो गैलन्ट को घाजा के मोर्चे पर जाकर बताना पड़ा कि आल इस वेल इसराइल युद हारने नहीं जा रहा यो गैलन्ट बार बार इसराइल के मोर्चे पर जाते हैं लेकन अस्बार उनका सेनिकों के बीच पहुंचना बहुत जरूरी हो गया है क्योंकि एहुद बरागने इसराइल में खत्रे की घंटी बजादी है आसमों बाज़ा जाजगीं लासीग एच्टे हम अतारों चलानो गम लखसलता हमास वगम लखजीरता चतुफीं और अनको अला अन्यान अज़े बकौल हकुछ बमकבिल लनुसे ज़े अज़े नहों मस्तखलीं अलकौल हजीरा वज़े ओमेर शे बजमन शेत्म नलखमीं कन बाज़ा अनको नेराखिम गम लेकौल दावर शेकोली कोड़ बातसफ़ों आपने देखा पहला न्यूजमेकर हमास चीफ यहया सिन्वार जिसने जॉर्डन में हमास पार्ट 3 की शरुवात कर दी है आपने दूसरे न्यूजमेकर को देखा इसराइल के पुर्व प्रधान मंत्री एहूद बराग जिन्होंने दावा किया है कि घाजा और लेबनान मोचे पर इसराइल की 100% गैरेंटी है अब देखिए तीसरे न्यूजमेकर हैं अमेरिका के पुर्व रश्टपती डॉनल्ड टरम जिनका दावा है कि अगर कमाला हैरिस अमेरिका की अगली प्रश्टपती बनी तो इसराइल दो साल के अंदर पूरी तरह मिट जाएगा इसराइल के मिटने और खत्म होने की चेताउनी दे रहे हैं डॉनल्ड टरम वहीं दूसरी तरफ अमेरिका के सेंट्रल कमांड के जनरल माइकल कुरिला ने इसराइल की मिलिटरी लीडर्शिप से मुलाकात की है इस दौरान जनरल कुरिला को बताया गया कि घाजा से लेकर वेस्ट बैंक में ऐसे आपरेशन चलाए जा रहे हैं और साथ ही साथ एरान के खत्रे को लेकर भी बहुत सी बातें की गई है क्योंकि एरान ने अब तक हमास चीफ इसमाईल हानिया के मुर्डर का बदला नहीं लिया है ये मेटिंग साफ साफ बता रही है कि तेहरान को लेकर तेल अव्यू में बहुत बड़े फैसले लिये गए हैं इस वक्त इसराइल और अमेरिका की ऐसी मेटिंग को लेकर सबसे ज़ादा अलर्ट इरान है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामने ने भी अपने कमांडरों को एक चितावनी भरी सलह दी है खामने ने कहा है कि दुश्मनों पर कभी यकीन नहीं करना चाहे समझाते को लेकर कितनी भी बाते क्यों ना की जाए इसली पश्ची मेशिया के आसपास का इस वक्त अबल रहा है क्या फारस की खाडी में कुछ बहात बुरा होने वाला है उबलते समंदर में कोई है जो तेजाब डाल कर यहां युद्ध करना चाहता है चार देशों के नाम लिए जा रहे हैं ये है इरान, इसराइल, अमेरिका और रूस इरान के समंदर में बहुत बड़ी साज़िश सितंबर के महिने में ही एक बड़ा युद्ध करवा सकती है क्या सितंबर के महिने में इरान और इसराइल के बीच बड़ा युद्ध होने वाला है और इसमें अमेरिका और रूस दोनों शामिल होने जा रहे हैं अगले 48 घंटे इरान और इसराइल दोनों के लिए बहुत एहम है तिलहाल अगला एक्शन क्या होगा इसका पूरा कंट्रोल इरान के पास भी है और इसराइल के पास भी है इसराइल में अमेरिकी जनरल कुरिल्ला का दोरा बताता है कि अमेरिका इस वक्त इसराइल को लेकर कोई बड़ा फैसला कर सकता है और इस फैसली के टार्गेट पर हमास नहीं बल्की एरान होगा